दोस्तों, क्या आप भी intraday trading करके खूब सारे पैसे कमाना चाहते हैं और अभी आप बिल्कुल नए नए हैं और आपको intraday trading के बारे में कुछ भी नॉलेज नहीं है, तो आपने बिल्कुल सही वीडियो पर क्लिक किया है, क्योंकि ये वीडियो खासकर उन लोगों के लिए ही बनी है जिन्हें intraday trading के बारे में कुछ भी नहीं पता है, लेकिन intraday trading करके खूब सारा पैसा कमाना चाहते हैं। इस वीडियो में मैं आपको बिल्कुल बेसिक से सिखाऊंगा कि intraday trading कैसे की जाती है और अच्छी बात यह है कि मैं आपको लाइव मार्केट में intraday trading करके दिखाने वाला हूं, ताकि आपको सब कुछ अच्छे से समझ आ सके और आपके मन में कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। इसी के साथ में मैं आपको अपने एक्सपीरियंस से ये भी बताऊंगा कि intraday trading में किन-किन बातों का ध्यान रखा जाता है। तो वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखिएगा, क्योंकि अगर आपने वीडियो को स्किप करके देखा तो कुछ पॉइंट्स आपसे मिस हो जाएंगे और आखिर में आपको कुछ भी समझ नहीं आएगा। मैं हूं जीशान और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel business field. So दोस्तों, शेयर मार्केट में जब भी आपको intraday trading करनी होती है या कोई भी शेयर खरीदना और बेचना होता है तो इसके लिए आपके पास डीमैट अकाउंट का होना बहुत ज़रूरी होता है। तो अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो मैंने zerodha kite के डीमैट अकाउंट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, उस पर क्लिक करके आप अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। साथ ही zerodha kite में डीमैट अकाउंट ओपन करने पर मैंने एक वीडियो पहले भी बना रखी है, उस पर क्लिक करके आप zerodha में डीमैट अकाउंट ओपन करना सीख सकते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने zerodha kite के एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है, उसके बाद उसमें आपको लॉगिन कर लेना है। पर intraday trading को लाइव करके दिखाने से पहले आपके लिए ये जानना बहुत ज़रूरी होता है कि intraday trading होती क्या है। हो सकता है कि आपको पहले से पता हो, लेकिन मैं भी मैं कुछ चीज़ें आपको ऐसी और बता दूं जो शायद आपको इससे पहले ना पता हो। तो intraday trading का मतलब होता है कि आप शेयर को जिस दिन खरीदें उसी दिन ही उसे बेच दें। मतलब जब आप एक दिन के अंदर ही शेयर खरीद के उसी दिन उस शेयर को बेच देते हैं तो इसे intraday trading कहा जाता है। अगर आप खुद से उसे सेल नहीं करेंगे तो वो ऑटोमेटिक स्क्वायर ऑफ हो जाएगा, मतलब खुद से सेल हो जाएगा। intraday trading करने के कुछ फ़ायदे होते हैं तो कुछ नुकसान भी होते हैं, तो ये जानना तो आपके लिए और भी ज़रूरी हो जाता है, तभी तो आपको इसके सारे पॉजिटिव और नेगेटिव जो पॉइंट होते हैं वो क्लियर हो पाएंगे। तो नेगेटिव पॉइंट जानने से पहले आपको इसके पॉजिटिव पॉइंट जल्दी से बता देता हूँ। तो सबसे पहला फ़ायदा ये होता है कि intraday trading में आपको मार्जिन मिलता है। इसका सिंपल सा मतलब ये होता है कि आपको कम पैसों में ज़्यादा शेयर मिल जाते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए किसी शेयर की प्राइस हंड्रेड रुपीज़ है तो वो आपको बीस रुपये, पच्चीस रुपये या तीस रुपये में मिल जाता है। अब आप सोच रहे होंगे कि भाई ऐसा क्यों होता है, तो इसका सिंपल सा आंसर है कि अगर आपको सौ रुपये का शेयर इंट्राडे में भी सौ रुपये का ही मिलेगा तो आप intraday trading क्यों करेंगे, क्योंकि इंट्राडे में आज ही आपको शेयर बाय करना है और आज ही उसे सेल करने होते हैं, तो इसमें रिस्क भी ज़्यादा होता है। क्योंकि जैसे हम सोचते हैं कि आज इसका प्राइस ऊपर जाएगा, उसकी जगह उसका प्राइस गिर भी तो सकता है, तो ऐसे में तो आपका नुकसान हो जाएगा ना।
अगर सौ रुपये का शेयर आपको सौ रुपये में ही मिलेगा तो आप होल्डिंग में शेयर को खरीदेंगे, जिससे आपको ये टेंशन तो नहीं रहेगी कि आज ही शेयर को बेचना है। नॉर्मल शेयर ट्रेडिंग में आप फ्री रहते हैं और जब उस शेयर का प्राइस बढ़ेगा तभी आप उस शेयर को सेल करेंगे, लेकिन इंट्राडे में सेम डे बाय और सेल करना होता है। और दूसरा एक रीज़न और है कि अगर आपको इंट्राडे में मार्जिन मिलेगा तो आप कम पैसों में ज़्यादा शेयर खरीद पाएंगे। एग्जाम्पल के लिए कि आपके पास टोटल दो हज़ार रुपये हैं और जिस शेयर को आप खरीदना चाहते हैं उसका करंट प्राइस सौ रुपये है, तो ऐसे में आप सिर्फ बीस शेयर ही खरीद पाएंगे। लेकिन इंट्राडे में अगर वो सौ रुपये वाला शेयर आपको दस रुपये का मिल रहा है तो आप उसी दो हज़ार रुपये में दो सौ शेयर खरीद पाएंगे। और अब अगर उस दिन शेयर की प्राइस पाँच रुपये भी बढ़ जाती है तो आपने टोटल दो सौ शेयर बाय किए थे तो टोटल आपको एक हज़ार रुपये का प्रॉफिट मिल जाएगा, वो भी मात्र दो हज़ार रुपये लगा के। और अगर आपने दो हज़ार के शेयर इक्विटी में ख़रीदे होते तो आप सिर्फ बीस शेयर ही खरीद पाते और पर शेयर पाँच रुपये प्रॉफिट के हिसाब से आपको मात्र सौ रुपये का ही प्रॉफिट मिल पाता। तो intraday trading में आप मार्जिन का यूज़ करके कम पैसों में ज़्यादा अच्छा प्रॉफिट कमा सकते हैं। intraday trading में तीसरा फ़ायदा ये होता है कि आप एक दिन में ही ज़्यादा प्रॉफिट कमा लेते हैं, क्योंकि सेम डे ही इसका बाय और सेल हो जाता है और लंबे टाइम का वेट नहीं करना पड़ता है। कई बार तो ऐसा होता है कि आपने अभी पैसा लगाया और 10 मिनट बाद ही उसकी प्राइस बढ़ गई और आपने उसे सेल कर दिया और कुछ मिनटों में ही आपने अच्छा खासा प्रॉफिट कमा के आराम से बैठ गए। इंट्राडे में आप शॉर्ट सेलिंग भी कर सकते हैं। इसका मतलब ये होता है कि मान लीजिए कि आपको लगता है किसी शेयर का प्राइस आज गिरेगा तो आपने उसे पहले उसके करंट प्राइस पे ही उसे सेल कर दिया। हाँ, मैं सही बोल रहा हूँ, आपने उसे पहले सेल कर दिया और पूरे दिन में जैसे ही उस शेयर का प्राइस गिरा आपने उसे बाय कर लिया। ऐसे में आपने पहले उसे महंगे में सेल कर दिया और उसी दिन बाद में सस्ते प्राइस पर उसे बाय कर लिया, तो ऐसे में भी आपको अच्छा खासा प्रॉफिट हो जाता है। तो कुल मिला के यह कह सकते हैं कि भले ही आपके पास शेयर नहीं है पर फिर भी आप उसे पहले बेच देते हैं और बाद में उसे खरीद लेते हैं। तो इस तरीके से भी आप इंट्राडे में ट्रेडिंग करके अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हैं। पांचवा फायदा ये होता है intraday trading का कि आपको जिस भी कंपनी के शेयर में intraday trading करनी हो उसके बारे में आपको बहुत ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं होती है, उसके फंडामेंटल एनालिसिस करने की ज़रूरत नहीं होती है। बस आपको एक बात ज़रूर ध्यान में रखनी होती है कि जिस कंपनी के शेयर में आज आपको intraday trading करनी है उसमें आज क्या हो सकता है, वो कैसा परफॉर्म करेगा। तो अभी तक अगर आपने ये वीडियो देखी है तो आप बहुत ज़्यादा मोटिवेट ज़रूर हो गए होंगे कि भाई intraday trading तो बहुत बढ़िया चीज़ है, इसमें फटाफट से पैसे बन जाएंगे। तो ये आपकी सबसे बड़ी भूल है। इसके कुछ निगेटिव पॉइंट्स भी होते हैं जिसे जानना तो और भी ज़रूरी होता है आपके लिए। तो चलिए अब intraday trading के बारे में कुछ निगेटिव पॉइंट्स भी जान लेते हैं, क्योंकि मेरा काम आपको सब कुछ अच्छे से सच सच बताना है और यूट्यूबर्स की तरह नहीं कि बस अच्छा अच्छा बताओ और सच्चाई ना बताओ।
तो अगर intraday trading के नेगेटिव पॉइंट्स की बात करें तो नंबर वन पे आता है कि अगर आप इसमें एक दिन में पैसा कमाओगे तो एक दिन में ही पैसा डूब भी जाता है, क्योंकि ऐसा कभी नहीं होगा कि आप रोज़ पैसा बनाते जा रहे हो। किसी दिन आपका प्रॉफिट होगा तो किसी दिन लॉस भी होगा, क्योंकि आज तक दुनिया में ऐसा कोई भी नहीं है जो हमेशा शेयर मार्केट से प्रॉफिट बना पाए। कभी कभी लॉस भी ज़रूर होगा, तो उसके लिए भी आपको अपना माइंड मेकअप पहले से करके रहना पड़ेगा। बस आपको ये ध्यान रखना है कि आपको लॉस कम दिन हो पर प्रॉफिट ज़्यादा दिन हो, और ऐसा तभी पॉसिबल है जब आप इसे अच्छी तरह से सीखेंगे। और अगर आप शेयर मार्केट को सीखना चाहते हैं तो इस चैनल पर आपको बहुत सारी वीडियोस मिल जाएगी। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और शेयर मार्केट की नॉलेज को धीरे-धीरे बढ़ाते रहें। इसमें दूसरा नेगेटिव पॉइंट ये है कि intraday trading में रिस्क बहुत ज़्यादा होता है। इसमें जितना ज़्यादा प्रॉफिट होने के चांसेस होते हैं उतना ही ज़्यादा पैसा डूबने के चांसेस भी होते हैं। इक्विटी ट्रेडिंग में तो अगर शेयर का प्राइस अचानक से गिर भी गया तो आप तब तक उसका वेट कर सकते हैं जब तक उसका प्राइस वापस से ऊपर ना चला जाए, लेकिन intraday trading में एक दिन में ही आपको अपना प्रॉफिट और लॉस देखना होता है। तो अगर आप intraday trading करके अपनी इनकम को बढ़ाना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे ज़रूरी ये होता है कि आप चीज़ों को बहुत अच्छे से समझें, क्योंकि बिना समझे आप शेयर मार्केट से कुछ भी नहीं कमा पाएंगे। सो अब देखते हैं कि intraday trading करते कैसे हैं। सब कुछ आपको लाइव करके दिखाने वाला हूं, फिर लास्ट में देखेंगे कि मुझे intraday trading से प्रॉफिट हुआ या लॉस। zerodha kite के एप्लीकेशन में लॉगिन करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको वॉच लिस्ट में आ जाना है। तो अब मैं आपको बैंक ऑफ बड़ौदा के कुछ शेयर्स इंट्राडे में खरीद कर उसे सेल करके दिखाने वाला हूँ। सो शेयर को बाय मतलब खरीदने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर उसे सर्च करना होता है। चलिए मैं भी यहाँ पर बैंक ऑफ बड़ौदा को सर्च कर लेता हूँ। यहाँ पर आपके सामने एनएसई और बीएसई दोनों में ये दिखाई दे रहा है। जहाँ पर भी आपको ये सस्ता मिले वहाँ से आप इसे खरीद सकते हैं। तो देखिए एनएसई पर अगर मैंने क्लिक करा तो यहाँ पर ये एक सौ पैंसठ रुपये सत्तर पैसे के आसपास मिल रहा है, और अगर मैंने बीएसई पर क्लिक करा तो यहाँ पर ये एक सौ पैंसठ रुपये साठ पैसे के आसपास मिल रहा है। लगभग दोनों में ये सेम प्राइस पर मिल रहा है। फिलहाल मैं इसे एनएसई में ही बाय कर लेता हूँ। तो पहले आपको इसे ऐड करना होता है। सो इस प्लस वाले आइकन पर आपको क्लिक कर देना है और इसके बाद देखिए आपको यहाँ से बैक कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर ये ऐड हो चुका है। अब मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। ये अभी एक सौ पैंसठ रुपये साठ पैसे पर चल रहा है। इस व्यू चार्ट पर क्लिक करके आप इसके चार्ट को भी देख सकते हैं, इसको एनालाइज कर सकते हैं कि अभी ये शेयर बढ़ रहा है या कि ये गिर रहा है, आज ये कितने रुपए से नीचे गया है या कितने रुपए से ऊपर चढ़ा है। सो अब हम इसे बैक कर लेते हैं और इसके बाद हम दोबारा से बैंक ऑफ बड़ौदा पर क्लिक कर देते हैं। सो अब इसके बाद हमने बाय के ऑप्शन पर क्लिक कर दिया क्योंकि इसे हमें बाय करना है। अब आपके सामने बैंक ऑफ बड़ौदा के शेयर की डिटेल्स हमारे सामने ओपन हो चुकी है। यहाँ पर आपको रेगुलर में ही आना है। यहाँ पर इसकी प्राइस एनएसई में एक सौ पैंसठ रुपये साठ पैसे दिख रही है और बीएसई में एक सौ पैंसठ रुपये पचपन पैसे दिख रही है। बीएसई और एनएसई दोनों में ही लगभग सेम प्राइस पर दिख रहा है। सो मैं एनएसई को ही चूज़ रहने देता हूँ। शेयर बाय करने के लिए पहले आपको zerodha kite में fund add करना होता है। तो fund कैसे ऐड करते हैं उस वीडियो का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और आई बटन में मिल जाएगा।
अब यहाँ पर लिखा हुआ है लॉन्ग टर्म सीएनसी। अगर हम लॉन्ग टर्म सीएनसी में ही इसे खरीदते हैं तो इसे हम अगर क्लिक करते हैं तो हमें ये इतने रुपए का ही खरीदना पड़ेगा जितने इसके शेयर की करंट प्राइस चल रही है। मतलब एक सौ पैंसठ रुपये साठ पैसे इसके करंट प्राइस है शेयर की, तो ये हमें एक सौ पैंसठ रुपये साठ पैसे में ही मिलेगा। देखिए अगर यहाँ पे हम अप्रॉक्स मार्जिन पर इसको रिफ्रेश करते हैं तो यहाँ पर भी वही सेम प्राइस देखने को मिल रही है। लेकिन अगर हम इंटरडे एम I S पर क्लिक कर देते हैं तो नीचे आपको यहाँ पर जो अप्रॉक्स मार्जिन दिख रहा है, यहाँ पर आपको देखिए रिफ्रेश करा तो तैंतीस रुपये ग्यारह पैसे लिख के आ रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि जब आप इंट्राडे में शेयर को खरीदते हैं तो यहाँ पर आपको मार्जिन मिलता है। जैसे यहाँ पर बैंक ऑफ बड़ौदा के एक शेयर का नॉर्मल प्राइस एक सौ पैंसठ रुपये पचास पैसे है, पर इंट्राडे में आपको इसका एक शेयर मात्र तैंतीस रुपये ग्यारह पैसे में ही मिल जाएगा। इससे क्या होगा कि आप कम पैसे में ज़्यादा शेयर्स खरीद पाएंगे। अब मान लीजिए कि मैं बैंक ऑफ बड़ौदा के पचास शेयर्स खरीद कर इसमें intraday trading करना चाहता हूँ, तो मैंने यहाँ क्वांटिटी में 50 टाइप कर दिया। तो इसके लिए अब मुझे टोटल यहाँ पर अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ तो मात्र सोलह सौ चौवन रुपये ही पे करने पड़ेंगे। नॉर्मल कंडीशन में हमें लगभग आठ हज़ार रुपये के आसपास खर्च करना पड़ता। सो intraday trading में आपको मार्जिन का फ़ायदा भी मिल जाता है। सो intraday trading करने के लिए प्रोडक्ट में आपको इंट्राडे एम I S को ही सेलेक्ट करना है। टाइप में मैं मार्केट को चूज़ कर लेता हूँ जिससे मार्केट प्राइस पर ही बाय हो जाए। और यहाँ पर अगर हम मोर पर क्लिक करते हैं तो यहाँ वैलिडिटी में हमें डे को ही सेलेक्ट रहने देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर स्वाइप टू बाय पर स्वाइप कर देना है। अब देखिए ये शेयर बाय हो चुके हैं। अब आपको यहाँ पर अपने पोर्टफोलियो में आना है और यहाँ पोजीशंस में आना है। देखिए यहाँ पर हमें जैसे जैसे हमारे शेयर का प्राइस घट बढ़ रहा है, यहाँ पर हमारा प्रॉफिट एंड लॉस भी बदल रहा है। कभी हमें दो रुपये पचास पैसा का प्रॉफिट हो रहा है, कभी हमें दो रुपये पचास पैसे का माइनस चला जा रहा है। तो यहाँ पर देखिए हमारा टोटल प्रॉफिट एंड लॉस आपको सामने देखने को मिल रहा है। हमने यहाँ पर बैंक ऑफ बड़ौदा के पचास क्वान्टिटी के शेयर यहाँ पर बाय कर लिए हैं, जो कि हमें पोजीशन में दिख रहा है। देखिए यहाँ पर हमें ढाई रुपये का प्रॉफिट भी अभी दिख रहा था। तो जैसे जैसे मार्केट ऊपर नीचे जाएगी, जैसे जैसे शेयर का प्राइस ऊपर नीचे होगा, वैसे वैसे हमें इसमें प्रॉफिट और लॉस होता रहेगा। सो अगर एक रुपये से भी शेयर का प्राइस ऊपर गया तो टोटल हमें पचास रुपये का प्रॉफिट होगा, क्योंकि हमने पचास क्वांटिटी से बाय करी है। और अगर एक रुपये से भी इस शेयर का प्राइस नीचे गया तो हमें टोटल पचास रुपये का लॉस हो जाएगा। सो अभी मैंने आपको intraday trading में देखिए यहाँ पर हमें पाँच रुपये का प्रॉफिट भी होता हुआ नज़र आ रहा है। यहाँ पे ढाई रुपये, पाँच रुपये, इस तरीके से हमें प्रॉफिट होता हुआ नज़र आ रहा है। देखिए intraday trading बहुत ज़्यादा रिस्की होती है, इसमें ज़रूरी नहीं है कि आपको प्रॉफिट ही हो, इसमें आपको लॉस भी हो सकता है। सो, अभी मैंने आपको सिर्फ intraday trading लाइव करके सिखाने के लिए इस शेयर को ख़रीदा है। देखिए यहाँ पर हमें फिर से पाँच रुपये का प्रॉफिट शो हो रहा है। हमारे जैसे ही शेयर का प्राइस ऊपर जाता है वैसे ही हमें यहाँ पे प्रॉफिट होना शुरू हो जाता है, जैसे ही नीचे जाता है हमें लॉस होना शुरू हो जाता है। फिलहाल मुझे ढाई रुपये, पाँच रुपये इससे ज़्यादा का प्रॉफिट नहीं मिल रहा है, क्योंकि यहाँ पे क्वांटिटी जो मैंने सिर्फ पचास ली है। जब आप बहुत बड़ी क्वांटिटी लेते हैं तब आपको अगर एक रुपये का भी फ़ायदा होता है, एक रुपये का भी शेयर प्राइस ऊपर जाता है तो आपको ज़्यादा फ़ायदा होता है। अब अगर मान लीजिए कि मैंने यहाँ पर हज़ार क्वान्टिटी यहाँ पर ख़रीदी होती तो अगर एक रुपये से भी ऊपर जाता तो मुझे सीधा एक हज़ार रुपये का फ़ायदा होता। और दूसरी बात यह है कि intraday trading में आपको मार्जिन का लाभ मिल जाता है, तो आपको यहाँ पर कम पैसे में ज़्यादा शेयर खरीदने को मिल जाते हैं।
देखिए यहाँ पे फिर से मुझे ढाई रुपये का प्रॉफिट होता हुआ नज़र आ रहा है। अब देखिए ये जो शेयर हैं ये हमारे इंट्राडे में मैंने इसे ख़रीदा है, इंट्राडे एम आई एस में ख़रीदा है। तो ये शेयर जो है आज की डेट में अगर मार्केट आर ख़त्म होने से पहले अगर इसे हमने सेल नहीं किया तो ये ऑटोमेटिक सेल हो जाएगा। अब मान लीजिए कि आपने इसे पूरा दिन रखा या जब भी आपने इसको प्रॉफिट देखा आपने इसे सेल कर देना चाहिए। बहुत ज़्यादा आपको प्रॉफिट के लालच में नहीं आना है। और बेसिकली ये वीडियो मैंने सिर्फ आपको एक ट्यूटोरियल के पर्पज़ से, एक आपको लाइव करके दिखाने के पर्पज़ से ही इसे मैंने शेयर को बाय करा है। ये कोई आपके लिए रिकमेंडेशन नहीं है। इसे किसी भी तरीके से आप अपने लिए मत सोचिए कि आपको यही बैंक ऑफ बड़ौदा के शेयर खरीदने हैं। ये सिर्फ और सिर्फ आपको एक एग्जाम्पल के तौर पर मैंने दिखाया है। और इसके बाद अब हम सोच रहे हैं कि इसे हम लाइव सेल करके भी आपको दिखा दें ताकि आपको सारी चीज़ें क्लियर होती रहें। यहाँ पर देखिए फिर से पाँच रुपये का प्रॉफिट होता हुआ नज़र आ रहा है, साढ़े सात हो गया है। सो इस तरीके से देखिए जैसे ही मार्केट अप एंड डाउन होती है आपके जो प्रॉफिट एंड लॉस ये भी घटता बढ़ता रहता है। कई बार ऐसा भी होता है कि आपकी जो इसमें जमा पूंजी होती है वो भी आपकी जेब से गायब हो जाती है। अब मैं इसे आपको लाइव सेल कर, देखिए यहाँ पर हमारा जो प्रॉफिट है दस रुपये से बढ़ चुका है, साढ़े सात हो गया, दस हो गया। तो इस तरीके से आप इसमें अच्छा खासा मुनाफा भी कमा सकते हैं, लेकिन रिस्क तो ज़रूर होता है। जहाँ पर रिस्क है वहाँ पे प्रॉफिट है, हाई रिस्क हाई प्रॉफिट। अब दोस्तों मैं इसे लाइव सेल करके भी दिखाने वाला हूँ ताकि आपके माइंड में कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। अभी आपने शेयर कैसे बाय करते हैं intraday trading में वो तो आपने देख लिया, अब सेल करना भी आपको मैं दिखा देता हूँ, वो भी लाइव मार्केट में दिखा देता हूँ ताकि आपको सब कुछ एकदम अच्छे से समझ आ सके। दोस्तों intraday trading बहुत ज़्यादा रिस्की होती है, आप मेरे अपने ही हैं, सो मैं आपको अपनी तरफ से एक एडवाइस देना चाहूँगा कि आपको पहले intraday trading को अच्छे से समझना है, उसके बाद भी आपको बहुत कम कम पैसों के साथ इसमें ट्रेडिंग करनी चाहिए, जिससे अगर आपको लॉस भी हो तो आप उसे झेल सके। बहुत से लोगों को मैंने देखा है कि उनकी पूरी जमा पूंजी एक झटके में ही गायब हो जाती है। चलिए अब मैं आपको इसे लाइव सेल करके भी दिखा देता हूँ, क्योंकि इसे सेम डे ही सेल करना होता है, वरना ये मार्केट आवर जैसे ही खत्म होगा वैसे ही ऑटोमेटिक सेल हो जाएगा। और हो सकता है कि अभी तो हमें लॉस नहीं हो रहा है और बाद में हमें लॉस हो जाए, क्योंकि हो सकता है इसका जो शेयर प्राइस है वो टाइम के साथ में गिर जाए। सो इसके लिए सिंपली आपको यहाँ पर बैंक ऑफ बड़ौदा पर क्लिक कर देना है और इसके बाद यहाँ पर आपको एग्जिट का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। और इसके बाद देखिए यहाँ पर एक एसएल का भी ऑप्शन दिख रहा है, मतलब यहाँ पर आप Stop Loss भी लगा सकते हैं। मान लीजिए कि आप चाहते हैं कि एक सौ पैंसठ रुपये पैंसठ पैसे में जो भी आपने इसे ख़रीदा है वो मान लीजिए 160 के नीचे अगर जाए तो ये ऑटोमेटिक सेल हो जाए, वरना आपका जो लॉस है ज़्यादा हो जाएगा। तो उसके लिए आपको यहाँ एसएल पे टिक कर देना है, उसके बाद यहाँ स्वाइप टू सेल पर क्लिक कर देना है। फिलहाल इसे मैं मार्केट प्राइस पर ही सेल करना चाहता हूँ क्योंकि आपको मैं इसे तुरंत दिखाना चाहता हूँ। सो मैंने यहाँ पर टाइप में मार्केट को ही सेलेक्ट रहने दिया है और उसके बाद यहाँ पर क्वांटिटी में मैंने जितनी खरीदी थी उतनी ही यहाँ पर रहने देता हूँ। और इसके बाद मैंने यहाँ पर स्वाइप टू सेल पर स्वाइप कर दिया, तो देखिए यहाँ पर कंप्लीटेड हो चुका है। और अगर मैं यहाँ पर इसे रिफ्रेश करता हूँ तो टोटल मेरा प्रॉफिट एंड लॉस जीरो दिखाई दे रहा है, मतलब कि जैसे ही मैंने इसे सेल किया वैसे ही इसका जो प्राइस है वो हमारे बाय वाले प्राइस के ही बराबर आ गया। सो इस केस में हमें कोई ना प्रॉफिट हुआ ना ही कोई लॉस हुआ है। अगर मैं ऑर्डर्स पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देखिए एग्जीक्यूटेड में दो मुझे दिखाई दे रहे हैं। एक तो मुझे जो पचास क्वान्टिटी मैंने बाय करा था वो यहाँ पर कंप्लीटेड दिखाई दे रही है और जो दूसरी मैंने पचास क्वान्टिटी से सेल किया था वो भी यहाँ पर कंप्लीट दिखाई दे रहा है।
मैंने देखिए एक सौ पैंसठ रुपये पचास पैसे पर इसे बाय किया था और एक सौ पैंसठ रुपये पचास पैसे पर ही इसे सेल कर दिया है। सो मुझे यहाँ पर ना तो कोई प्रॉफिट हुआ है ना ही मुझे कोई लॉस हुआ है, मैं न्यूट्रल फेज़ में रहा हूँ। ये भी कोई बुरी बात नहीं है। काफ़ी बार आपके लिए यही अच्छा होता है कि अगर आपकी जेब में कोई प्रॉफिट नहीं आया तो आपकी जेब से कोई लॉस भी नहीं हुआ। सो, इस वीडियो में आपने जाना कि intraday trading क्या होती है, इसके पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट्स भी मैंने आपको अच्छे से बता दिए हैं और आपको लाइव intraday trading करके भी दिखा दी है। सो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप यहाँ तक इस वीडियो को देख रहे हैं तो आपका दिल से शुक्रिया, आप मेरे लिए बहुत ज़्यादा स्पेशल हैं। अपने दोस्तों में इसे ज़रूर शेयर करें और ऐसे ही शेयर मार्केट से जुड़ी वीडियोस को देखने के लिए business field को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद।